प्यारे बच्चों, आपका कला की क्लास में एक बार फिर से स्वागत है। बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे जो हमारे प्रोजेक्ट कार्य व आंतरिक मूल्यांकन की। तो ये बहुत सारे बच्चों को पता नहीं है कि प्रोजेक्ट कार्य के अंतर्गत हमें क्या करना है और हमारा आंतरिक मूल्यांकन जो है वो किस तरीके से होगा। तो ध्यान दीजिए बच्चों, प्रोजेक्ट कार्य और आंतरिक मूल्यांकन जो है वो दोनों ही विद्यालय स्तर पर होंगे और जो प्रोजेक्ट सूची सूची जो दी गई है उसमें से कोई भी तीन प्रोजेक्ट आपको तैयार करने हैं, बनाने हैं और प्रत्येक प्रोजेक्ट जो है वो पाँच पाँच अंक का होगा। यानी टोटल कितने अंक हो गए? तीन प्रोजेक्ट बनाने हैं पाँच पाँच अंकों के। इसका मतलब हुआ कि पंद्रह नंबर जो है वो आपके किसके हो गए? प्रोजेक्ट कार्य के लिए हो गए। और पंद्रह अंक जो होंगे बच्चों वो आपके आंतरिक मूल्यांकन के होंगे। तो आंतरिक मूल्यांकन किस तरीके से होगा? तो इसमें बच्चों विद्यार्थियों को निर्धारित पाठ्यक्रम के आधार पर पढ़ाए गए पाठों में से प्रत्येक मासिक परीक्षा में किया जाएगा इसका जो मूल्यांकन होगा। और विद्यार्थियों के क्रियाकलापों, कौशल एवं बुद्धि का परीक्षण किया जाएगा। साथ ही छात्र छात्राओं के द्वारा समयांतर्गत किए जाने वाले सृजनात्मक कार्य भी इसमें सम्मिलित किए जाएंगे और आलेखन कला पर आधारित जो है वो मौखिक प्रश्न भी इसमें पूछे जा सकते हैं। तो इस प्रकार से बच्चों पंद्रह अंक जो हैं वो आपके तीन प्रोजेक्ट कार्यों के लिए हैं और पंद्रह अंक जो हैं वो आंतरिक मूल्यांकन के हैं। टोटल अंक हो गए आपके तीस, पंद्रह प्रोजेक्ट कार्य के, पंद्रह आंतरिक मूल्यांकन के, यानी तीस नंबर जो हैं वो आपके जो हैं वो प्रोजेक्ट कार्य और आंतरिक मूल्यांकन मूल्यांकन के निर्धारित किए गए हैं, जो कि विद्यालय स्तर पर ही होंगे। इसके नंबर आपके टीचर्स जो हैं वो आपको देंगे और सत्तर नंबर का जो है वो आपका वार्षिक परीक्षा का पेपर होगा। तो यहाँ पर जो है प्रोजेक्ट कार्य के लिए खंड खा है, हम चर्चा कर रहे हैं खंड खा आलेखन कला की। तो इसमें कौन से प्रोजेक्ट बनवाए जा सकते हैं? तो यहाँ पर देखिए बच्चों, प्रोजेक्ट संख्या जो एक दी हुई है, यानी ये हमारा प्रोजेक्ट का सिलेबस है। इसमें से कई प्रोजेक्ट हैं जो कि आप उसमें से आप कोई सा भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो दिया गया है वो है पहला, आलेखन की उपयोगिता को रेखांकित करते हुए किसी वर्ग अथवा आयत में भारतीय पुष्पों के साथ एक मौलिक वस्त्र पर छपाई या टेक्सटाइल डिज़ाइन की रचना करना है। तो जो ये विषय हो गया आपका और इसके अनुसार आपको एक प्रोजेक्ट तैयार करना होगा, जिसमें जो प्रोजेक्ट आपका किसी वर्ग और आयत दोनों में से आप किसी किसी में भी बना सकते हैं, जिसमें एक भारतीय पुष्प होगा और उसके साथ जो है वो एक मौलिक वस्त्र पर छपाई या टेक्सटाइल डिज़ाइन की आपको रचना करनी है। तो ये यहाँ पर देखिए आपको बना भी हुआ है, आपकी बुक में ही दिया हुआ है। तो इस तरीके से जो है वो आपको बनाना है, इसको रचना करनी है। तो उसके लिए आवश्यक सामग्री दी गई है, पेंसिल, कागज़, रबड़, स्केल और इसके बाद सावधानियां दी हुई हैं कि पहले आउटलाइन दें, पेंसिल को ज़्यादा गड़ा कर ना चलाएं और चित्र जो है वो स्वच्छ बनाएं। ठीक है।
दूसरा प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं कि कोई अल्पना या रंगोली की रचना करें जो चूर्णित, शुष्क एवं आर्द्र माध्यम के विषय के साथ पूर्ण किया जाए। तो यहाँ पर रंगोली की हमें डिज़ाइन बनानी है, कवर करना है उसको, हाँ, और उसको बना करके प्रोजेक्ट उसका तैयार करना है हमें। तो ये ये प्रोजेक्ट बच्चों ये जो बताए जा रहे हैं प्रोजेक्ट संख्या एक, दो, एस, इस तरीके से पांच प्रोजेक्ट बताए जाएंगे आपको। इसमें से कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें से पूरे तो बनाने नहीं है, आपको केवल तीन प्रोजेक्ट तैयार करने हैं। तो इसमें से कोई भी आप एक या दो प्रोजेक्ट आप बना सकते हैं। तो ये हो सकता है आपके जो टीचर हैं वो बताएं कि क्या कौन सा आपको बनाना है, और नहीं तो आप इसमें से कोई भी तीन बना के जमा कर सकते हैं। पर्टिकुलर चूँकि ये खंड खा है तो इसमें से आप एक या दो बना सकते हैं और एक दूसरे वाले में से आपको बनाना होगा। तो ये दूसरा प्रोजेक्ट था जिसमें आपको रंगोली की डिज़ाइन जो है वो बनानी है और उसको कलर करना है। फिर प्रोजेक्ट संख्या तीन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रोजेक्ट है बच्चों, आलंकारिक एवं ज्यामितीय आलेखन की रचना करें और उसे जल रंग द्वारा पूर्ण करें। तो यहाँ पर एक ज्यामितीय आकृति बनाते हुए आपको करनी है रचना। तो यहाँ पर देखिए एक आयत बनाया गया है, उसके अंदर त्रिभुज बनाया गया है और उसके अंदर जो है वो आलेखन बनाया, डिज़ाइन बनाया गया है। और इसमें जो है वो आलंकारिक है, तो यानी इसमें जो कमल का फूल है, गुलाब का फूल, पत्तियाँ, फिर मछली, ये सब बनाए गए हैं और डिज़ाइन बनाई गई है। तो इसको कोई ज़रूरी नहीं बच्चों जो ये आपकी बुक में बना है उसी को आप बनाएं, बल्कि आप अपने मन से जिस तरीके से मैंने पुराने वीडियोस में पढ़ाया हुआ है उसके हिसाब से आप अपना जो है वो बनाएं और उसमें कलर करें, ठीक। और जल रंग का प्रयोग करना है तो इसमें आपको जो वाटर कलर है उसका प्रयोग करके जो है वो आपको इसमें कलर भी करना है। तो ये आपका तीसरा प्रोजेक्ट है, तो ये भी इसमें से इन जो प्रोजेक्ट में से ये भी आप तैयार कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं प्रोजेक्ट संख्या चार की ओर। चौथा प्रोजेक्ट है पेंसिल एवं चारकोल के द्वारा आलेखन तैयार करें जिसमें रंग का उपयोग ना हो किंतु आकर्षण एवं लय की स्थिति कायम रहे। तो यहाँ पर आपको पेंसिल और चारकोल का प्रयोग करके जो है एक आलेखन बनाना है और उसमें रंगों का प्रयोग नहीं करना है। तो ये भी आप एक प्रोजेक्ट है आपका, तो ये चाहे तो बना सकते हैं, चाहे तो आप छोड़ भी सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। तो ये लेकिन आपके विषय के अंतर्गत है, जो टॉपिक जो है प्रोजेक्ट के उसके अंतर्गत ये कोर्स में शामिल किया गया है। तो ये चौथा प्रोजेक्ट था आपका। तो आइए बढ़ते हैं हम अपने पांचवें प्रोजेक्ट की ओर। पांचवा प्रोजेक्ट जो आपके सिलेबस में लिया गया है वो है पोस्टर कलर अथवा वैक्स कलर के साथ अल्पना की रचना करें। यानी आपको पोस्टर कलर और वैक्स वाले जो कलर हैं उससे जो है आपको बनाना है, डिज़ाइन बनाना है, अल्पना बनानी है, तो वो आपको बना करके उसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए आप कलर जो है वो पोस्टर कलर का यूज़ करेंगे या फिर वैक्स कलर का यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से बच्चों ये पांच प्रोजेक्ट जो है वो आपके सिलेबस में शामिल किए गए हैं, जिसमें से कोई भी आप एक या दो प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो ये था आपका आलेखन कला के अंतर्गत। तो इसके अंतर्गत जो है पांच प्रोजेक्ट बताए गए हैं। इसके अलावा अब हम चर्चा कर लेते हैं हमारा जो मानव आकृति है दूसरी वाली बुक शेडिंग वर्क वाली, उसके भी प्रोजेक्ट की। तो उससे उसके भी प्रोजेक्ट जो है कौन कौन से शामिल किए गए हैं हमारे कोर्स में है, और उसमें से कोई सा भी आप चुन के बना सकते हैं प्रोजेक्ट। बच्चों मानव आकृति जो है वो हमारा खंडगा है और इसके भी प्रोजेक्ट की चर्चा हम कर लेते हैं। इसमें प्रोजेक्ट संख्या एक पे जो दिया गया है, टॉपिक दिया गया है, वो है एक वर्णीय यानी मोनोक्रोम चित्रण पद्धति द्वारा बालक, किशोर, वृद्ध अथवा पुरुष की मानव आकृति सृजित करें। तो यानी एक इसमें आपको जो है वो शेडिंग वर्क करना है जिसमें मानव की आकृति आपको बनानी है, चाहे वो आप बालक बना सकते हैं, किशोर बना सकते हैं, वृद्ध पुरुष बना सकते हैं, तो कुछ भी बना सकते हैं आप, और उसकी शेडिंग वर्क उसमें आपको करना है। तो जो शेडिंग की पेंसिल बताई गई है बच्चों, उसी का प्रयोग करते हुए आपको जो बनाना है ये आपके बुक में बना हुआ है, तो आप ये भी बना सकते हैं। इसके अलावा भी कोई आप चित्र बना सकते हैं जो कि या तो बालक हो सकता है, किशोर हो सकता है, वृद्ध पुरुष हो सकता है, उसमें से कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट हमारा प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट नंबर दो, जिसमें है आपका कि पेंसिल के द्वारा किशोरों किशोरी की आकृति को बनाना है, सृजित करना है। यानी हमें किशोरी से मतलब है कि एक लड़की जो है वो हमें बनानी है जो किशोरावस्था की हो। तो ये यहाँ पर देखिए बुक में बनाई गई है आपकी लड़की बनी हुई है, और इस चाहे तो आप ये भी बना सकते हैं, इसके अलावा जो है आप कोई सा भी बना सकते हैं जो कि आपको पढ़ाते समय बताया गया है, तो उसमें से भी कोई आप बना सकते हैं और उसमें शेडिंग वर्क आपको करना है। ये आपका प्रोजेक्ट जो है वो दो दूसरे नंबर पे इसका सिलेबस में जो है वो दूसरे नंबर पे दिया गया है। और तीसरा प्रोजेक्ट देखते हैं क्या है। तीसरा प्रोजेक्ट है बच्चों, पेंसिल के द्वारा कार्यरत मानव आकृति का शीघ्रता से रेखांकन किया जाए जिससे गति का बोध हो। यानी तेजी से हमें बताना है कि कितनी जल्दी आप किसी चीज़ को बना सकते हैं, और उसमें मानव आकृति को बनाना है और जिससे गति का बोध हो। तो ये जो है इसमें देखिए बनाया गया है, एक हल लिया हुआ किसान है और यहाँ पर अगल बगल थोड़ी सी चीज़ें बनाई गई हैं। इसमें शेडिंग वर्क ही करना है, आपको कलर नहीं करना है बच्चों। तो ये प्रोजेक्ट संख्या आपकी तीन है। प्रोजेक्ट संख्या चौथे पे आपको जो सिलेबस में दिया गया है चौथे नंबर पे, तो वो है स्त्री पुरुष बालक बालिका के शरीरानुपात को ध्यान में रखते हुए जल रंगी चित्रण कर रहे। यानी आप तो आप या तो स्त्री बना सकते हैं या पुरुष बना सकते हैं या कोई छोटा बालक बना सकते हैं या बालिका बना सकते हैं, और उस के शरीर के अनुपात यानी उसका जो चेहरा बनाना उसके अनुपात में आपको बनाना है और उसके बाद उसमें जल रंग का प्रयोग करके आपको उसको कलर भी करना है। तो ये आपका प्रोजेक्ट नंबर चार जो है वो दिया गया है। और प्रोजेक्ट नंबर पाँच क्या है बच्चों, पांचवा जो है आपका प्रोजेक्ट दिया गया है।
तो बच्चों, इसमें आपका जो टॉपिक दिया गया है, किसी बच्चा बच्ची के चित्र को कार्टून में परिवर्तित करें। तो इसमें जो है किसी भी बच्चे के चित्र को बना करके आप कार्टून के रूप में आप उसको ड्रा कर सकते हैं। और इसमें जो है आपको शेडिंग वर्क ही करना है, पेंसिल का ही उपयोग करना है। कोई भी एक जो है आप बना सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि इसमें आप दोनों बनाएं, बल्कि कोई सा भी एक आप बना सकते हैं। तो इस तरीके से बच्चों पाँच प्रोजेक्ट जो है वो आपके आलेखन कला के बताए गए और पाँच प्रोजेक्ट जो है वो बताए गए हैं आपके शेडिंग वर्क वाले यानी स्मृति चित्रण के बताए गए हैं। तो इन पाँच पाँच यानी टोटल दस प्रोजेक्ट में से कोई भी आपको तीन प्रोजेक्ट बनाने हैं। तो ये आप हो सकता है आपकी जो टीचर्स हैं वो बताएं कि आपको कौन से प्रोजेक्ट बनाने हैं, या तो फिर आप इन में से कोई से भी तीन प्रोजेक्ट बना सकते हैं जो कि आपके उसमें, तो कोई भी आप जो है वो तीन जो है प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो ये बच्चों आपका प्रोजेक्ट का सिलेबस हो गया और तीन प्रोजेक्ट आपको बनाने हैं जो कि आपके पाँच पाँच नंबर के होंगे। पंद्रह नंबर का आपका जो है वो प्रोजेक्ट वर्क हो गया आपको, जो कि आपको समझ में आ गया होगा बच्चों। और बच्चों पंद्रह अंक जो है वो आपके आंतरिक मूल्यांकन के होंगे, जो कि आपके क्रियाकलाप, कौशल बुद्धि का परीक्षण करके और साथ ही सृजनात्मक जो कार्य आपने किए होंगे उस पर जो है आधारित होंगे। साथ ही जो आप से कुछ आपकी मैम या आपके सर जो हैं जो कला के टीचर होंगे आपके, वो मौखिक प्रश्न भी पूछ सकते हैं, उस पर जो है आप आपको नंबर दिए जाएंगे। तो पंद्रह नंबर आपके प्रोजेक्ट कार्य के लिए हो गए। तीन प्रोजेक्ट आपको तैयार करने हैं। प्रोजेक्ट का सिलेबस जो है वो बता दिया गया है। टोटल दस प्रोजेक्ट जो है आपके हैं, उसमें से कोई भी आप तीन बना सकते हैं। आंतरिक आंतरिक मूल्यांकन भी बताया गया आपको कि किस तरीके से उसके नंबर आपको मिलने हैं। तो ये था बच्चों जो नाइन्थ क्लास का प्रोजेक्ट कार्य का सिलेबस और जो कि कला विषय के लिए है। तो बच्चों अगर आपको पसंद आया हो वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। और बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में।